Hello friends, welcome back to SKH revolution classes. Friends, अभी हम जो RIICO का एग्ज़ाम होने वाला है उसमें जूनियर असिस्टेंट एग्ज़ाम के सिलेबस के बारे में हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं। तो इसके अंदर इसको टोटल तीन पार्ट में डिवाइड किया गया, पार्ट फर्स्ट, पार्ट सेकंड और थर्ड पार्ट जो है इसमें रहेगा टाइपिंग स्किल से रिलेटेड। पार्ट फर्स्ट की बात करें तो इसको फर्दर चार भागों में डिवाइड किया गया है, जिसमें अगर हम फर्स्ट पार्ट की बात करें तो इसमें क्या दे रखा है हमें general knowledge, general knowledge of Rajasthan, Rajasthan के जनरल नॉलेज और नॉर्मली जनरल नॉलेज से रिलेटेड हमें फैक्ट्स यहाँ पर देखनी है। अगर जनरल नॉलेज की बात करें तो इवेंट्स ऑफ राजस्थान, सॉरी यहाँ पर आ गया इवेंट्स ऑफ स्टेट, नेशनल और इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस, यानी कि यहाँ पर आपको क्या पढ़ना है, करंट अफेयर पढ़ना है। और करंट अफेयर में स्पोर्ट्स से रिलेटेड, कोई भी नई नियुक्तियाँ जो हुई है उनसे रिलेटेड, बुक्स से रिलेटेड, तो इनसे रिलेटेड फैक्ट्स जो है आपको पढ़नी है। नेक्स्ट है जियोग्राफी से रिलेटेड, और जियोग्राफी इंडिया की और राजस्थान दोनों की जियोग्राफी से रिलेटेड जितनी भी फैक्ट्स है वो आपको पढ़नी है। नेक्स्ट है agriculture, social and economic development of Rajasthan. तो यहाँ पर एग्रीकल्चर यानी कि कृषि से संबंधित, कृषि के अंदर जितने भी कल्चर है वो सभी आपको पढ़नी है। जैसे कि इसमें हम स्टडी से रिलेटेड बात करें, एपीकल्चर हुआ, फ्लोरिकल्चर हुआ, इनसे रिलेटेड फैक्ट्स आपको देखनी है। नेक्स्ट है हिस्ट्री। हिस्ट्री के अंदर आपको क्या पढ़ना है, यहाँ पर इंडियन की मेडिवियल हिस्ट्री पढ़नी है आपको, मध्यकालीन भारत का जितना भी है वो सब पढ़ना है आपको। इंडियन स्ट्रगल फॉर इंडिपेंडेंस जो है यानी भारत की स्वतंत्रता से संबंधित, जिसमें मेन होगा अठारह सौ सत्तावन की क्रांति। बाकी इसमें होगा यहाँ पर जो भारत छोड़ो आंदोलन था उससे संबंधित फैक्ट्स आपको पढ़ने हैं, यानी कि जितने भी इंडियन स्ट्रगल्स है इंडिपेंडेंस के लिए वो सभी आपको इसमें देखनी है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कल्चर, जितनी भी कल्चर है, कल्चर से संबंधित फैक्ट्स है और कल्चर और हेरिटेज से संबंधित जो है वो आपको पढ़नी है इंडिया की और राजस्थान दोनों की। नेक्स्ट जो पार्ट है इसमें बी पार्ट, उसके अंदर हम देखें तो जनरल साइंस से रिलेटेड फैक्ट्स पढ़नी है। और जनरल साइंस के अंदर क्या क्या पढ़ना है इसमें, जितने भी एलिमेंट्स है, मिक्सर है, कंपाउंड है, उन सभी के बारे में आपको यहाँ पे तत्व, मिश्रण और कंपाउंड से रिलेटेड फैक्ट्स यहाँ पर देखने हैं। नेक्स्ट है फिजिकल केमिकल चेंजेस जो है, ऑक्सीडेशंस और रिडक्शंस जो अभिक्रियाएं होती है उनके बारे में यहाँ पर देखना है। ऑक्सीकरण और जो अपचयन अभिक्रिया है, अपचयन ऑक्सीकरण अभिक्रिया है उनके बारे में यहाँ पर देखना है आपको, यानी कि फिजिकल और केमिकल चेंज, फिजिकल और केमिकल चेंज के बाद यहाँ पर भौतिक और रासायनिक जो परिवर्तन है उनसे संबंधित फैक्ट्स यहाँ पे पूछे जाएंगे, तो ये आपको कवर करना है। नेक्स्ट है एसिड बेस और यानी कि अम्ल, क्षार और जो यहाँ पर सोल्ट है इससे रिलेटेड यहाँ पे फैक्ट्स आपको देखनी है। एसिड से कौन सा अम्ल है, कौन सा क्षार है, तो इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाएगा। ये अम्ल है, कोई भी कोई इक्वेशंस देके पूछ लिया जाएगा ये अम्ल है या फिर क्षार है, इससे रिलेटेड। नेक्स्ट है मेटल और नॉन मेटल, धातु और अधातु, धातु और अधातु जो है इनसे पूछा जा सकता है कि कितनी धातुएं हैं, कितनी अधातुएं हैं, अधातु कौन से वर्ग में आती है और कौन सी क्रियाशील धातु है, कौन सी अक्रियाशील धातु है, कौन सी धातु जो है वो लिक्विड फॉर्म के अंदर पाई जाती है, कौन सी अधातु लिक्विड फॉर्म में पाई जाती है, तो इससे रिलेटेड फैक्ट्स आपसे पूछे जाएंगे। नेक्स्ट है reflections of light and its law, lenses. Lens जो है पूरा चैप्टर लेंस का पढ़ना आपको। ह्यूमंस आईज से रिलेटेड फैक्ट्स जो है वो आपको अच्छे से देखनी है क्योंकि इनसे रिलेटेड क्वेश्चन जो है जरूर बनेगा, ठीक है। और प्रकाश से संबंधित रिफ्लेक्शंस ऑफ लाइट से, जिसमें अपवर्तन, परावर्तन, ये सभी फैक्ट्स जो है आपको देखनी है, ठीक है। क्वेश्चंस की संख्या के बारे में बात करें तो फर्स्ट जो सेक्शन रहेगा उसमें नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो है वो पंद्रह रहेंगे, ठीक है। और टोटल मार्क्स की बात करें तो फोर्टी फाइव मार्क्स होगा। और नेक्स्ट जो पार्ट साइंस है उसमें भी पंद्रह क्वेश्चंस रहेंगे, नंबर ऑफ क्वेश्चंस पंद्रह रहेंगे और इसके अंदर भी मार्क्स जो है वो फिफ्टीन फोर्टी फाइव रहेंगे, ठीक है। बाकी यहाँ पर जनरल साइंस से रिलेटेड ये फैक्ट्स और आपको देखनी है। इसके अंदर है इलेक्ट्रिक करंट से संबंधित, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल से संबंधित, ओम्स लॉ से संबंधित, इलेक्ट्रिक सेल से संबंधित, इलेक्ट्रिक मोटर, इनसे संबंधित फैक्ट्स आपको देखनी है। बाकी ह्यूमंस ब्रेन से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ह्यूमंस ब्रेन जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इससे रिलेटेड फैक्ट्स जरूर पूछा जाएगा आपसे। तो यानी कि मानव ह्यूमंस का सबसे बड़ा पार्ट कौन सा है और बुद्धि का केंद्र किसे कहते हैं, इस टाइप के क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जाएंगे आपसे, ठीक है। हार्मोन से संबंधित क्वेश्चन जो है आपको जितने भी हार्मोन है जिसके अंदर इंसुलिन हार्मोन जो है कौन सी ग्रंथि से स्रावित होता है, तो इस टाइप के क्वेश्चन जो है वो आपसे पूछे जाएंगे यहाँ पर। पीयूष ग्रंथि से रिलेटेड या फिर हाइपोथैलेमस ग्रंथि से रिलेटेड, इनसे संबंधित। और human disease very very important, ये तो आप पक्का रट ही जाना इसमें, ठीक है। तो इसमें क्या है कि यहाँ पे ह्यूमन डिजीज़ जो है उससे रिलेटेड क्वेश्चंस किस प्रकार से पूछे जाएंगे, वायरस जनित है या फिर जल जनित रोग है, प्रोटोजोआ जनित रोग है, किस टाइप का है और किसकी कमी से ये रोग होता है, किसकी कमी, विटामिन ए की कमी से कौन सा होता है, रतौंधी, या फिर इस टाइप की क्वेश्चन जो है यहाँ पे पूछे जाएंगे। और इससे संबंधित क्योर जो है वो भी आपको ध्यान रखनी है। जैसे कि क्योर का मतलब यहाँ पे जैसे बीसीजी का टीका जो है वो किसके लिए होता है, या फिर इस प्रकार के जो टेस्ट वगैरह है, टाइफाइड के लिए कौन सा टेस्ट किया जाता है, तो इससे रिलेटेड फैक्ट्स आपसे पूछे जाएंगे। नेक्स्ट है economic importance of animals and plants जो है, इससे रिलेटेड फैक्ट्स आपको याद करनी है। Biomass, source of energy, ecosystem, Mendel's law of inheritance, ये आपको मेंडल लॉ जो है वो आप देख जाना, तीन इसके नियम है तो वो आपको अच्छे से ध्यान देनी है, ठीक है। नेक्स्ट है क्रोमोसोम्स। क्रोमोसोम से रिलेटेड आपको गुणसूत्र से रिलेटेड यहाँ पे फैक्ट्स जो है वो थोड़ा देख लेना है। बाकी ज़्यादा जो ध्यान आपको इस पर देना है ह्यूमंस डिजीज़ जो है एंड ब्रेन से संबंधित जो है, तो इनसे रिलेटेड ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ह्यूमंस आई से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे और प्रकाश से संबंधित क्वेश्चन जो है यानी कि इससे पूछे जाएंगे। ब्लड ग्रुप जो है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये पढ़ जाना आप, ठीक है। नेक्स्ट है ब्लड ट्रांसफ्यूज़न जो है डेफिशिएंसी डिजीज़ की, डिजीज़ की डेफिशिएंसी, जैसे कि इसमें क्वेश्चन यहाँ पे विटामिन ए की कमी से कौन सा होता है, विटामिन बी की कमी से कौन सा होता है और उसकी क्योर क्या है, ये सभी आपको पढ़नी है। नेक्स्ट है सेक्शन सी जो है इसमें क्या है, आपको जो है यहाँ पे मैथ और रीजनिंग से संबंधित पार्ट रहेगा आपको, तो ये थोड़ा ध्यान देना है आपको। पंद्रह क्वेश्चंस रहेंगे और फोर्टी फाइव मार्क्स का रहेगा। जो डी सेक्शन है इसमें क्या है, बेसिक कंप्यूटर, जो कंप्यूटर से संबंधित जितने भी फैक्ट्स है, जैसे कि कंप्यूटर इंट्रोडक्शंस, कंप्यूटर का, कंप्यूटर का system, uses of computer, introductions of जो search engine, internet applications, operating system से संबंधित, एम एस वर्ड से संबंधित और डेटाबेस मैनेजमेंट से संबंधित, एम एस एक्सेल से संबंधित, पावर पॉइंट से, और यहाँ पे तो मेनली तो इनमें तो आपको शॉर्टकट की जो है वो तो आपको अच्छे से याद करनी है, एम एस एक्सेल, पावर पॉइंट और माइक्रोसॉफ्ट से संबंधित। बाकी इंट्रोडक्शंस के अंदर कंप्यूटर की जो पीढ़ी है वो आपको अच्छे से करनी है, first generation, second generation, third, fourth, fifth, और क्या चीज़ें उसमें यूज़ की गई थी, ट्रांजिस्टर, वैक्यूम डायोड, जो भी है आपको याद करना है, ठीक है। कंप्यूटर सिस्टम के बारे में इनपुट आउटपुट डिवाइसेज जो है इनसे संबंधित, सीपीयू जो भी है इनसे संबंधित जो है, यूजेस ऑफ कंप्यूटर जो है ये भी आपको अच्छे से करना है, ठीक है। नेक्स्ट है जूनियर असिस्टेंट का जो पार्ट सेकंड है उसके अंदर क्या होगा, पार्ट सेकंड के अंदर जो है सामान्य हिंदी, सामान्य हिंदी के अंदर जो है इसमें जो नंबर ऑफ क्वेश्चंस की बात करें तो यहाँ पे नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो है फर्स्ट पार्ट के अंदर थर्टी क्वेश्चंस होंगे और यहाँ पे टोटल मार्क्स जो है वो यहाँ पे नाइन्टी मार्क्स होंगे इस पूरे सेक्शन के, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि संधि, संधि विच्छेद जो है उनसे संबंधित, समास और भेद, समासिक पदों की रचना विग्रह, तो इससे संबंधित उपसर्ग प्रत्यय ये अच्छे से पढ़ जाना आप, विलोम शब्द, अनेकार्थक शब्द, विराम चिन्ह है, ध्वनि और उसका वर्गीकरण, पारिभाषिक जो है शब्दावली, जो अंग्रेजी भाषा के अंदर जो इसके अंदर वर्ड आएंगे उनसे संबंधित जो क्वेश्चन आपको करने हैं, शब्द शुद्धि और वाक्य शुद्धि, मुहावरे, लोकोक्तियाँ और पत्थर और उसके प्रकार जो है कार्यालय पत्र के प्रारूप विशेष संदर्भ में, तो इससे रिलेटेड क्वेश्चंस जो है वो तीस होंगे और मार्क्स टोटल की बात करें तो नाइन्टी मार्क्स का होगा। सेक्शन बी की बात करने करते हैं तो इसमें इंग्लिश से संबंधित, इंग्लिश में आर्टिकल होगा, डिटर्मिनर होगा, यानी कि ए, एन, दा, इनसे संबंधित क्वेश्चंस जो है पूछे जाएंगे आर्टिकल से संबंधित। और बाकी जो है आपको यहाँ पर टेंस और सीक्वेंस ऑफ टेंसेस, टेंसेस से संबंधित क्वेश्चंस जो है, बाकी इसमें टेंस से जैसे पास्ट टेंस और प्रेजेंट टेंस इस टाइप से जो है एरर में भी क्वेश्चंस दे सकते हैं और वैसे भी क्वेश्चंस जो है फिल इन ब्लैंक के अंदर भी क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो आपको ये ध्यान रखना है। यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट सेक्शन रहेगा एक्टिव पैसिव, जो बहुत इजी पोर्शन है और आराम से इसमें क्वेश्चंस जो है आप कर सकते हो। तो एक्टिव पैसिव और डायरेक्ट इनडायरेक्ट जो क्वेश्चंस है इन दोनों से आपको अच्छे से तैयार करना है। नेक्स्ट है यूज़ ऑफ प्रीपोजिशन, तो इसमें प्रीपोजिशन से संबंधित फैक्ट्स जो है आपको फिक्स प्रीपोजिशन भी आपको याद कर लेनी है। कई बार एग्जाम में फिक्स प्रीपोजिशन से रिलेटेड क्वेश्चंस भी पूछ लिए जाते हैं, तो वो भी आपको ध्यान रखनी है। Translations of ordinary common English sentences in into English and vice versa. तो यानी इंग्लिश में जो है वर्ड दिया होगा उसको आपको हिंदी में कन्वर्ट करना है। एक सेंटेंस दिया होगा इंग्लिश में उसको हिंदी में कन्वर्ट करना है और वापस अगर हिंदी में दिया है तो इंग्लिश में और इंग्लिश में दिया है तो हिंदी में, इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और बाकी यहाँ पे ये एंटीनम और सिनोनिम्स जो है उनसे रिलेटेड क्वेश्चन जो है पूछा जाएगा। और कॉम्प्रीहेंशंस ऑफ गिवन पैसेज, तो किसी प्रकार से क्वेश्चन जो है ये इस टाइप से जनरल साइंस जनरल इंग्लिश के रहेंगे। और क्वेश्चन जो है टोटल रहेंगे थर्टी और टोटल मार्क्स की बात करें तो नाइन्टी मार्क्स का रहेगा सेक्शन, ठीक है। नेक्स्ट है इसके अंदर बाकी यहाँ पर glossary of officials technical term, तो इस प्रकार के ये लेटर राइटिंग से संबंधित आप थोड़ा देख लेना इसमें। नेक्स्ट है मैथमेटिक्स की बात करें तो इसमें रियल नंबर से संबंधित, पॉलिनोमियल से संबंधित, pair of linear equations in two variables जो है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन से संबंधित जैसे x square plus two x, इस टाइप से क्वेश्चन जो है वो आपसे पूछे जाएंगे। इसमें एक्स की वैल्यू, वाई की वैल्यू, अर्थमेटिकल जो भी प्रोग्रेशन है इसमें प्लस माइनस गुणा ऑफ, तो इन वर्ड में जो पहले अपनी कौन सा ऑपरेशन जो है परफॉर्म करेंगे, इस टाइप से मैथमेटिकल जो ऑपरेशन होगा वो। ट्रायंगल से संबंधित क्वेश्चंस, कोऑर्डिनेट जियोमेट्री से संबंधित, तो कोऑर्डिनेट जियोमेट्री से आप दो बिंदुओं के बीच की दूरी, इस टाइप से कोऑर्डिनेट जियोमेट्री के सारे क्वेश्चन जो है वो कर जाना, इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाएगा। ट्रिग्नोमेट्री के अंदर मेनली तो आप इन सभी के फॉर्मूले साइन थीटा कोस थीटा इनके फॉर्मूले और इनकी वैल्यू कब कब, जैसे कि कोस थीटा की जीरो की वैल्यू क्या होती है वन, या फिर कोस नाइन्टी की वैल्यू क्या होती है, साइन नाइन्टी की, इस टाइप से जो है ये वैल्यू जो है वो आप अच्छे से याद कर लेना। नॉर्मल क्वेश्चन जो है आए तो आप सोल्व कर सको। एंड इट्स एप्लीकेशंस, मेंसुरेशन ये अच्छे से कर लेना। मेंसुरेशन में इसमें एरिया, वॉल्यूम, इनसे रिलेटेड क्वेश्चन जो है इसमें देखने को मिलेंगे, ठीक है। एरिया और वॉल्यूम से रिलेटेड, तो आपको ये सारे पोर्शन है, ये देखो एरिया और वॉल्यूम से और पेरीमीटर से भी संबंधित क्वेश्चन पूछा जाएगा इसमें, पेरीमीटर से संबंधित। बाकी यहाँ पे प्रोबेबिलिटी और स्टेटिक्स से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो ये रहा यहाँ इसका पोर्शन। अगर हम थर्ड पार्ट की बात करें तो टाइपिंग स्किल जो है इसके अंदर क्या होगा कि हिंदी के अंदर टाइपिंग होगी जिसके अंदर टेन मिनट जो है वो मिलेंगे टाइपिंग स्पीड के लिए, और एफिशिएंसी टेस्ट होगा जिसके अंदर दस मिनट मिलेंगे, ठीक है। यानी कि फर्स्ट टाइपिंग हिंदी के अंदर जो टाइम मिलेगा वो दस मिनट का मिलेगा। सेकंड अगर हम इसमें बात करें इंग्लिश की, इंग्लिश में भी दस मिनट मिलेंगे और बाकी एफिशिएंसी टेस्ट होगा, एफिशिएंसी टेस्ट जो है उसमें दस मिनट मिलेंगे। और टोटल क्वालिफाइंग मार्क्स की देखो, क्वालिफाइंग मार्क्स जो है टोटल मैक्सिमम मार्क्स इतने होंगे और क्वालिफाइंग मार्क्स जो बहुत ही कम है, फोर्टी मार्क्स होंगे इसमें।